नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजन वर्मा और आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल प्यारे यूटुब चैनल ABC Classes by राजन वर्मा ठीक है तो ऑफिस से आने के बाद फिर से मैं आपके लिए इस नया वीडियो लेकर आगया हूँ बहुत ज्यादा इंफॉर्मेटिव वीडियो है यूपीटर पिल ऐसे जूनियर असिस्टेंट के मेरे बच्चों आपको टाइपिंग क्वालिपाइग कराने के लिए मैं जी जान लगा रहा हूँ ठीक है और मैं तो काम करता हूँ प्लीज मैं इमानदारी से करता हूँ तो मैं चा मैं कभी टाइपिंग में फेल ही हुआ हूँ ठीक है अब मैं आफिस में टाइपिंग करता हूँ तो इसा कोई भी कंपोलसटर ही होता है कि आपको 25 पर मिनिट की टाइपिंग ऐसा और टाइम है तो थोड़ा आराम आराम से लेते हुए काम किया जाता है ठीक है बच्छो तो मैं चाहगा हूं कि आपसट लोग से जल्ब सरकारी नौकरी में आएं बहुत मज़ा आता है और मतलब बहुत अच्छा फील होता है आप सभी लोग भी बहुत अच्छा फील करें ठीक है? मेरे चैरे पे खुसी दिख रही होगी Actually ये खुसी इसलिए है कि मैं आप लोगों के लिए एक-एक experience को ला रहा हूँ जहां-जहां मुझे कमी लग रहा है न तुरंद वीडियो बना रहा हूँ कि सभी तक ये वीडियो पहुचे और जिसने भी बच्चे हैं confusion जादा से जादा लोगों का दूर कर सकूँ ठीक है? तो बस आप लोग भी थोड़ा असा थोड़ा सा support करिए subscribe करने में पैसा नहीं पढ़ता है आपका और नहीं कोई loss है ठीक है? मैं हमेसा अच्छे वीडियो लाता हूँ तो जब भी अपडेट आएगा तो अच्छे वीडियो का ही आएगा ठीक है ना? तो अच्छे लोगों के लिए एक subscribe और एक like ठीक है? बागी मैं math पढ़ता हूँ complete math पढ़ा रहा हूँ तो आप math पढ़ना चाहे है तो welcome है आप सभी का बिल्कुल math को basic से सीखने के लिए ठीक है? तो चलिए बात करते हैं कि आखिर how UPSC calculate typing speed? UPSC जो है आपका typing speed कैसे calculate करता है? तो सबसे पहले आप सभी का सवाल कि 5K stroke लिया जाता है या one word को ही एक word down किया जाता है तो मेरे प्यारे बच्चों अब मैं आपको एक example देता हूँ ठीक है जैसे भारत के ठीक है मैं example दे रहा हूँ बहुत अच्छे से समझ में आएगा मेरा यह तरीका है देखिए मैं पढ़ाता हूँ तो टीचर होना तो जब तर अच्छे से समझान आ दूँ तब तर मन नहीं मानता है आधा जूरा काम अच्छा नहीं लगता भारत के प्रधान मंत्री माननीर नरेंद्र मोदी जी है ठीक है अब अगर आप बात होती है कि एक वर्ड को एक एक वर्ड को एक वर्ड कांट किया जाता है तो भारत ठीक है अब देखिए अगर आपको तो कुर्ष्टितेयों पर टाइपिंग खर रहे हैं तो पहले आधा भाब बनाएंगे फिल एक डंडा बनाएंगे फिल एक डंडा फिल फिल था ठीक है हो गया तो एक दो तीन चार पांत मतलब यह पांथ है यह किसमत की बाद है कि 5 की की स्ट्रूप में भारत हो गया अपन प्रधान मंद्री को लेलीजे में पहले पा बनाएंगे फिर रा बनाएंगे ठोड़ किरंड़ा की चेंगे फिर नघ दिंदी एक चाहर पांच शाहार आठ overt ऐस की स्ट्रो डायबने इस प्रमाइब था इस पेस को काउंट किया जाता है कि नहीं किया जाता है सबस्पेंस बताऊंगा लॉज्ट में तो प्लीज यार वीडियो को फॉरवर्ड मत करना मन्दब करना तो फिर आप वहीं चीज को कमेंट करते हुच वह बता चुका हुआ बहुत पुरा लगता है देखें मैंने अपना नंपर दे रखता है 790-530-9577 आप सभी की सेवा के लिए हमेशा आप WhatsApp कभी भी कर सकते हैं अपने लेकिन आप वीडियो को पूरा देखें ताकि मैं जो बता चुका हूँ वही चीज अगर आप मुझे पूछेंगे तो मेरी बात को समझेगा दस बज़े से लेकि छह बज़े तर ऑफिस टाइम है मेरा ठीक है बहुत से लोगों का ओफिस टाइम में कॉल आ रहा है ठीक है और फिर रात में बारा बज़े भी मुझे कॉल आया एक बज़े बी कॉल आया तो ऐसा ना कर लिए आप लोग फोड़ा सा समझदार बनिए कि आप यह समझे लिए कि टोल प्री नंबर है तो बज़े से लेकि आट बज़े तक बच्चों उसके बाद स्वयरी है तो आप लीव मैसे चीक है उसके आने के बाद में साथ वजे घर आता हूं चाय नाकता करता हूं आट बज़ जाता है फिर वीडियो बनाता हूं रात में बारा एक बच जाता है मतलब 12 इमेल तक मैं वीडियो बना के शूट करके अपलोड करता हूं फिर सोता हूं और क्या फिर सबेगा वही रूटीन है ठीक है तो कहने के पाद कहने का मतलब है मेरे प्यारे प्यारे स्टुडेंट एंड प्यारे कैनि लिए कि थोड़ा सा आप टोतोक समझे क150 पूरा देख लेंजे भर थाकि वही चीज मुझे रिप्लाइब ना करना पड़े मैं फिर भी करता हूं कियो कि मैं नहीं चाहता कि आप्ध जो भी कर रहे हैं कि आपने वीकिल नहीं देखा मैं नहीं चाहता कि आपको बुरा लगे ठीक है तो थोड़ा आप चरोंगे तो सिधी बात करें एकवरड है है तो मेरे बच्चों सीधी सी बात बहुत करेंगे चुटा बुराइब करने खर है एकवरड होगा लेकिन की फो मतलब का लोद करें तो पहले हिंगे फिर मात्रा लगाएंगे फिर डंडा लगाएंगे तीन की श्ट्रोक तो वैसे भी हो गया ना ठीक है तो यह कहें ना कहीं चीजे आपस में मैनेज हो जाती है तो मैं सबसे पहरे यह बताना चाहता हूं कि वर्ड को सॉंट नहीं किया जाता है कैरेक्टर पर टैपिंग निकाल भारत के सविधान के बारे में कुछ भी हो छोटे से छोटा वर्ड भी अच्छा खासा लंबा होता है तो की श्ट्रोक को काउंट किया जाता है यह आपके लिए बेनिफीशल है और सबके लिए बेनिफीशल है क्योंकि कि यूपी ट्रिपल सी आयोग चाहता है बच्चे सिलेक्ट हूं ओके मेरी बच्चों चलिए अगे फिर देखते हैं क्यारेक्टर बेस्ट फॉर्मुला मतलब इसको हम कैसे निगालते कहते हैं और ग्रॉस वर्ड पर मिनिट नैक वर्ड पर मिनिट एंड अकुरेसी सारी ची इस ठोक स्कुवला सी को एक वर्ड माना जता है। ये मब्लेक्ट नहीं क्या जाता है तो अगर दे scale रॉन के वालते हैं चुकि यूश नहीं पड़ता है उसको भी कौन की स्टूप में नहीं किया जाता है और को Christopher करते है क्लोकिश नहीं होता है जैसे कि सिप के साथ आपको क्या होती है लिगना है जारम है तो आपको क्या करना है吉गे कुर्ति डियो में कुर्टी बोलते हैं करति बोलते हैं कि कृति देऊ कुर्ति देऊ मेरा मुझे कुर्ति को count नहीं किया जाता है लिवान यह आपने लिखा जिरो गवन एक लिखा मन्दब लगाए जिरो दो सोला किसका होता है ठीक है क्रक होता है जब जॉब में आजाए यह धिरी धिरी पुला जाएगा मैंने आपसे में कम्प्यूटर की सामने यह पीपर पर निकाल की चिपका दिया है क्यों कि कम्यूज होता है यह क्रावरा क्वरा काम होता है ठीक है ना तो यह जो आप आल को करेंगे तो वह सब्सक्राइब प्रफिट में काउंट नहीं किया जाता है एंड अधर मॉटिफायर की देए होते हैं फंक्शन की दो गया हो गया वह साइट चीजे बात करते हैं इस पेस बार की इस पेस बार को ले चलूँगा अंतिम में अब बात करते हैं ग्रॉस ग्रॉस वर्ड पर मिनट कैसे निकलता है अब मैं मानदा हूं आपने दो मिनट का है ठीक है बच्चों दो मिनट का टैस्ट है और आपने दो मिनट में कितने की स्ट्रोग कितने चार सो पी स्ट्ट्रोग या सबसा जा सोटर चार्कटर केने लिए धाट कार्तों थीपने आपने किया है तो चार सोब या कि पहले फ of तो पांच अठेच चालिज लिए असी हो गया अब असी को टाइम से दिवाइट करें तो टाइम कितना है दो मिनित का है तो असी बटे दो और आपके डिवाइट गिया तो कितना आगे चालिस वर्ड पर मिनट फिर क्या रही बच्चों 40 पर मिनट आखी टाइपिंग आगे बट यह ग्रॉस है और ग्रॉस भी नहीं लिया जाता है क्योंकि ग्रॉस में क्या होता है आपकी गलतियां भी गलतियां भी क्या है इंक्लूडेड है अब बात करते हैं अब यह मानता हूं आपने क्या किया आपने दिखिए जैसे कि विका था क्या हुआ इंडर धनुस कूरा पूरा घटत ऐंसे कि क्या हूआ और आप द्रहीं द्रहम दhard धनुस तो यह पूरा एक वर्डवर्ड गलत माना जाएगा हुए पूरा गलत माना जाएगा यह नहीं की बागी nor को चूंब किया जाएगा ऐसा नहीं है सब गलत हो जाएगा ठीक है तो इसलिए अगर आप तुर्ण ऐसा कोई बड़ा सा बर्ड टाइप कर रहे हैं और उसके छोटी सी गलती की वज़े से पूरा का पूरा गलत हो रहा है, तो उसको सही कर लें backspace करके, क्योंकि बाकी जो आपने महमत की है न, ये की श्ट्रोक खराब हो जाएंगे, तो छोटी छोटी बातों को ध्यान रखेगा, छोटी छोटी मगर मोटी बात, ठीक है, तो य इतने हैं, तो आपका जो speed आया था, ठीक है, 40 WPM में आप क्या करेंगे, माइनस 3 को कर, माइनस 3 कर देंगे, तो आपका आ गया 37 वर्ड पर विनट, ठीक है, और इसी पर आपका result आता है कि आप पास हैं, या फिर फेल हैं, ठीक है, अब बात करते हैं accuracy की, ठीक है, बात करते हैं accuracy की, accuracy आप कैसे निकालोगी, ठीक है बच्चो, तो accuracy मिखालने ते पहले, अभी तक मुझे पता है, बहुत से बच्चे देख रहे हैं, मुझे इतना comment भी करते हैं, इतना प्यार मिलता है आपका, प्लीज आपका accuracy है तो प्रसितत मुझ जवान भी लड़ा जाता है कभी कभी प्रतिसत मैंने बहुत अच्छे से पढ़ाया है तो आप में कितना बहुत सही टाइप किया है 37 कितने में से सही टाइप किया है 40 में से प्रतिसत निकालने के लिए आप 100 का मल्टिप्लाइब कर दो ठीक है जीरो से जीरो कट गया ठीक है और यह हो जाएगा आपका दो दूनी चार दो पांचित दर ठीक है और इसको भी काट लिए तो दो नैंटी टू दो एक्कम दो ठीक है आगे फिर मंटिप्लाइब कर लेते हैं 25 का पांच दसमिलो आट पंचारीस और दो बैयालीस का दो हसी लग अच्छा पांच एकम पांच और चार नौँ ठीक है मैं आपको बता दूँ देखिए हमेशा आपने आपको सेज्व जोन में रखिए इसलिए देखिए 85% ठीक है यह मैं मिनमम बदार हूं ठीक है मिनमम कंप्यूटर ऑपरेटर में 85% से जिसका कम था वो सब फेल थे तो 85% से नीचे अक्रेसी नहीं होनी चाहिए और ग्रॉटर रहे आपकी ठीक है 90% से ज्यादा एक्तिर एक्तिर रहे आपकी ठीक है तो आपका कितना है 92.5% अपका जो 37 गोर्ट पर मिनट तो आप क्या हो गया कूटल पास हो गया अभी जाईए का नहीं खेल बाकि है अभी इतना समझ में आ गया तो इधर की चीजों आपिर तो चालीज वोट पर मिनट आ भी रही होगी तो वह चालीज वोट पर मिनट लाके तीन गलती कर दिये तो भी कितना आया 37 खिक है और अच्छी खासी है माल लेते हैं कोई 30 word permanent लाता है ठीक है 30 और वो सोची उसमें 7 गलती कर दी 30 आपकी gross थी ठीक है क्या थी gross थी और आपमें 7 word गलक टाइट कर दीए तो भाई आप तो ऐसे ही 30 में से 7 गया 23 word per minute पर आजाओगे आप तो ऐसे ही feel हो गया ठीक है डर लग रहा है कि नहीं लग रहा है लग रहा है ना लगना भी चाहिए ठीक है तो देखे जिनका 30 है और गलती से भी उन्होंने 6 या 7 भी गलती कर दी तो आप fake इसलिए मैं कहता हूँ 25 word per minute मांगा है तो आप प्लीज 35 बना के जाए क्योंकि कुछ गलतियां होने के बाद आप 25 प्लस रह जाओगे 25 से उपर आ जाएगा लेकिन कम से कम नीचे तो नहीं जाएगा ठीक है एक्रिसी के बारे में चिंता मत करिए जिए आप टैटिंग करेंगे ना तो गलती नहीं होती है है बैक स्पिस करके सारे बच्चे सही करते हैं मैंने खुद किया था देखे मैं अब कोई अलग से नहीं हूं आप लोग की बीच में से हूं हंडेट परसंट एक्रेसी थी मेरी हिंदी में भी और इंगलिस में भी हंडेट परसंट एक्रेसी ठीक है जूट बोलता नहीं हो मैं यकीन करिया मेरे पास पर सबोत नहीं कि मैं आपको चीज दिखा पहूं ठीक है और मेरी हिंदी में 50 वर्ट पर मिनिट आया था और इंगलिस में 53 वर्ट पर मिनिट आया था तो बहुत आराम से पस लगे रहो प्रैक्टिस करते रहो तो कुल मिला कि के स्ट्रोक के बारे में और यह सारी डाउट्स आपके खतम हो गया है बात करते हैं इस पेस बार को काउंट किया जाता है कि नहीं तो बच्चों मैं आपको बता दूँ जब आप कोई वर्ट हैं और इसके बार इस पेस बार को काउंट किया जाता है कि आप वो आपके पैसिस के बीच में आता है ठीक है बाती मॉडिफार्स काउंट नहीं होते हैं वीडियो अच्छा लगा हो इंफोर्मेटीव हो और आपको समझ में आया हो तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है सबके लिंक है ठीक है मैंने टाइपिंग किया हुआ है टाइपिंग कैसे करना है उंगलियां सावधाईयां क्या रखनी है ठीक है और सारी चीजे सब कुछ लिंक आपको मिल जाएगा आप जाके देख सकते हैं और मुझे अपना प्यार करना दे सकते हैं ठीक है प्यार का मतलब हुआ है सपोर्ट करिए लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज ओके बाइबाय टेक कियर मेरी बेस्ट पीसिज आपके साथ हैं भगवान करें आप सभी लोग सिलेक्ट हूं